Hello friends, the Hindu editorial discussion series में आज हम 25 अप्रैल का आर्टिकल डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं हम। तो आज तीन आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे। तो जिसमें पहला आर्टिकल आपका रिजर्वेशन से रिलेटेड है। तो इसमें इसको जानने से पहले हम लोग थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो बैकग्राउंड क्या है फ्रेंड्स इसका कि जनवरी 2000 में, सन 2000 में आंध्र प्रदेश गवर्नर गवर्नर ने एक ऑर्डर पास किया था, जिसमें ये कहा था कि जो शेड्यूल्ड एरियाज में कॉलेज और स्कूल वगैरह हैं उसमें जो टीचर्स की पोस्ट होगी उसमें हंड्रेड परसेंट रिजर्वेशन जो ट्राइबल कैंडिडेट हैं उनके लिए रिजर्व होगा। ये उन्होंने कहा था। और ऐसा क्यों कहा था उन्होंने? उन्होंने कहा था क्योंकि जो जो बाहर के लोग हैं वो ट्राइबल एरियाज़ में आने से कतराते हैं, वो नहीं आते हैं वहाँ पढ़ाने के लिए, वो जो भी इश्यूज़ हों उनके, क्योंकि वो इंटरेस्ट नहीं शो मिस करते हैं और सिक्योरिटी कंसर्न भी उनको का काफ़ी रहता है और ट्रांसपोर्ट का रीच रहता है काफ़ी, तो ये सब इश्यूज़ होते हैं, तो इसलिए नहीं आते हैं फ्रेंड्स। तो इसीलिए उन्होंने उन्होंने इसको रिजर्व कर दिया था हंड्रेड परसेंट। तो अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने उस ऑर्डर को नलीफाई कर दिया और उन्होंने कहा कि ये सही नहीं है और उस पर कुछ रीज़न भी दिए हुए हैं सुप्रीम कोर्ट ने। कौन कौन से हैं? पहला क्या उन्होंने कहा है? पहला कहा है कि जो इंदिरा साहनी केस था नाइनटीन नाइन्टी वन में, उस उसमें जो है ये जो फिफ्टी परसेंट जो टोटल रिजर्वेशन है उसको फिक्स कर दिया। मतलब जो आपके सुप्री जो आपके सॉरी जो आपके शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और अदर बैकवर्ड क्लास के लोग हैं उनके लिए जो मीन्स रिजर्वेशन है वो टोटल फिफ्टी परसेंट होगा, उससे ज़्यादा नहीं हो सकता है। तो और जो ये हंड्रेड परसेंट दिया इन्होंने, तो इसीलिए वो ब्रीच करता है, तो कहा थी कहा कि इसके इसके बिना बिना पे वो गलत है। और दूसरा उन्होंने कहा है कि जो आर्टिकल फोर्टीन है उस आ, उसको भी क्या बोलते हैं वॉलेट करता है। कैसे? आर्टिकल फोर्टीन क्या कहता है फ्रेंड्स कि इक्वलिटी बिफोर लॉ, मतलब कि जो भी लॉ बनाएगी सरकार उसके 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 उस पर उसको वो सबके लिए समान होगा और सब उसके सबको समान तरीके से ट्रीट करेगा। लेकिन जो ऑर्डर है वो सबको समान ट्रीट नहीं करता है। कैसे? कि जो हमारे ट्राइबल एरियाज़ हैं उसमें जो और भी लोग रहते होंगे अदर देन जो ट्राइबल कैंडिडेट, तो उनको एक लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिलेगा। उनके लिए मीन्स मीन्स वो तो वो तो आपके वंचित रह जाएंगे वहाँ पे क्या बोलते हैं पढ़ाने के लिए, तो फिर वो आपका गलत हो गया। और आर्टिकल फिफ्टीन को ये करता है वायलेट। आर्टिकल फिफ्टीन क्या है फ्रेंड्स? आर्टिकल फिफ्टीन कहता है कि डिस्क्रिमिनेशन किस पे, किस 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 ग्राउंड पे, religion, race, caste, sex, place of birth. तो प्लेस ऑफ बर्थ पे जो देखिए उस पर कर रहा है, मतलब कि जो सिर्फ उसी उसी एरिया पे और जो आपका रेस पे भी कर रहा है, क्योंकि सिर्फ ए पार्टिकुलर उन, उनको कहा जा रहा है, तो ये भी जो है करता है वायलेट। और आपका आर्टिकल सिक्सटीन क्या कहता है फ्रेंड्स? आर्टिकल सिक्सटीन कहता है equality of opportunity in matter of public employment. तो जो आप तो फिर यही है, तो जो आपके टीचर्स हैं वो भी तो एक एम्प्लॉयमेंट ही है ना, तो स्कूल में तो जो और भी लोग हैं उनको जो है एम्प्लॉयमेंट नहीं मिलेगा, वहाँ पे क्योंकि वो तो सिर्फ हंड्रेड परसेंट रिजर्व कर दिया गया है तो वो भी ये करता है वॉयलेट। तो आर्टिकल फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन तीनों को क्या करते हैं, ये जो ऑर्डर था वो वॉयलेट करता है, इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने उसको वो कर दिया था। तो इसमें हम जान लेते हैं कि आपका जो फिफ्थ शेड्यूल है ये क्या होता है। ये आपका कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे बारह शेड्यूल हैं, उसी उसी में से ये फिफ्थ शेड्यूल होता है। और ये फ्रेंड्स स्पेशल ये जो आपके शेड्यूल्ड एरियाज़ हैं और जो आपके शेड्यूल्ड शेड्यूल्ड एरियाज़ हैं और जो आपके शेड्यूल्ड ट्राइब हैं, उनको उन उनको मैनेज करने के लिए, उसमें जो भी कंट्रोल करने के लिए, उसमें जो भी आ, मतलब जितने भी क्या बोलते हैं जो उनका एडमिनिस्ट्रेशन होता है उसको कंट्रोल करने के लिए ये प्रोविज़न दिया गया हमारे संविधान में। तो ये हमारा फिफ्थ शेड्यूल होता है और उसको उसको जो है जो प्रेसिडेंट ऑर्डर्स के उसको पूरा कंट्रोल किया जाता है, जो जो हमारे स्टेट गवर्नर होते हैं उनके रिकमेंडेशन से। तो हमारा फिफ्थ शेड्यूल हो गया। और फिर आगे आगे क्या है, आगे कहते हैं कि जो हमारा इसमें इसमें फिर इशू भी आ, कहते हैं सुप्रीम कोर्ट कहते हैं कि जो आर्टिकल नंबर 371 डी है ये क्या है, ये स्पेशल प्रोविज़न देता है आंध्र प्रदेश और तेलंगाना गवर्नमेंट को। उसमें प्रेसिडेंट ने ये ये ऑर्डर इशू किया था कि जो जो वहाँ के में जो शेड्यूल्ड एरियाज़ के लोग हैं वो जो है अदर देन शेड्यूल एरिया, मतलब जो बाहर हैं, बाहर मतलब बाहर जाके किसी भी आ, किसी भी प्लेस में एम्प्लॉयमेंट नहीं ले सकते हैं किसी भी जगह पे। और तो मतलब तो तो, तो क्या हुआ इससे फ्रेंड, तो जो वहाँ के जो आ, जो जो ट्राइबल पीपल नहीं हैं वो तो फिर उस एरिया में भी नहीं आ, आ, क्या बोलते हैं आ, पाए पाए एम्प्लॉयमेंट और बाहर भी नहीं जा सकते क्योंकि आर्टिकल 371 डी में जो है मीन्स जो हमारे प्रेसिडेंट थे उन्होंने जो क्या बोलते हैं मीन्स दिया ऑर्डर, तो इससे तो वो दोनों से वंचित रह गए, तो इससे भी इसको भी करता है वॉयलेट। अब फिर आगे जो है कहती है सुप्रीम कोर्ट कि बजाय ये हंड्रेड परसेंट रिजर्वेशन के अगर जो टीचर्स थे जो बाहर से नहीं आ रहे थे, अगर उनको सरकार कुछ इंसेंटिव देती, मतलब ट्रांसपोर्टेशन की जो सुविधा थी उसको प्रोवाइड करती और जो सिक्योरिटी कंसर्न्स थे उनके वो प्रोवाइड करती, तो फिर तो तो वो ज़्यादा सही सही रहता बजाय हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट जो फिर जो वो रिजर्वेशन है उसको देने से। और फिर आगे कुछ इश्यूज़ भी इसमें रेज करते हैं। आ, क्या क्या है, ये कहा था कि जो हमारे मीन्स जो अंबेडकर जी थे उन्होंने हमारे कॉन्स्टिट्यू कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में ये कहा था कि जो रिजर्वेशन होना चाहिए वो माइनॉरिटी मतलब वो थोड़ा ही होना चाहिए, फिर मतलब कुछ ही सीट पे सीट पर होना चाहिए, ना कि बल्कि पूरे सीट के पे जैसा इन्होंने अभी क्या बोलते हैं ये पास हुआ था जिस जिसको भी हमने बात की इसकी। तो ये हमारे अंबेडकर जी भी कहते हैं जो कि हमारे जो भी बैकवर्ड क्लास के लोग थे उनके उनको मीन्स जो भी मतलब आपका रिजर्वेशन का प्रोविज़न है उनके ही द्वारा जो है, उनके ही सहायता से जो है वहाँ पे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लाया गया था। तो वो भी यही कहते हैं फ्रेंड्स। और क्या है आगे, और, और क्या इशू है? और फिर आगे इसमें बात करते हैं आर्टिकल में कि जो सीलिंग जो हमने बात की फिफ्टी परसेंट सीलिंग जो इंदिरा साहनी केस में सुप्रीम कोर्ट ने जो है तय की थी, उस पर भी डिबेट होनी चाहिए कि क्या वो सही है क्या नहीं सही है। और फिर आगे क्या इशू रेस करते हैं कि जो इसमें कहते हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट हमेशा S T S T list को रिवाइज़ करने की बात करती है, वो भी सही नहीं है, क्योंकि आ, क्योंकि हमारे बहुत सारे ये ज़रूरी नहीं है कि अगर कुछ तबका किसी भी पार्ट का जो है एफ्लुएंट या फिर मतलब रिच हो गया है तो और जो लोग हैं वो भी रिच हो जाएँगे, क्योंकि ये ये सिर्फ ये ज़रूरी नहीं है कि उनको एम्प्लॉयमेंट देना ही नहीं आवश्यक है। किसी भी आ, जो हमारे शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब के लोग हैं उनको अपलिफ्ट करने के लिए और भी सारे और भी कई पैमाने होते हैं जिस पे उनको अपलिफ्टमेंट होता है, तो ये भी ये भी ठीक नहीं है। और नेक्स्ट नेक्स्ट इशू क्या रेस करते हैं लास्ट में, लास्ट में ये कहते हैं कि ये भी कहा गया है कि जो कुछ सेक्शन है सुप्रीम को सॉरी आप सॉरी जो आपके एस सी एस टी के जिनको रिजर्वेशन मिला है वो रिच हो गए हैं, एफ्लुएंट हो गए हैं, तो और फिर और फिर वो हमारे अलग अलग डिपार्टमेंट पोस्ट पे जो है हैं अभी कार्यरत हैं, तो इससे जो निचला तबका है उनको नहीं पहुँच, उनको जो जो हमारा मीन्स जो हमारा रिजर्वेशन का प्रोविज़न है उन तक नहीं पहुँच पा रहा है, तो ये भी नहीं सही है फ्रेंड्स, क्योंकि क्योंकि हम सब जानते हैं कि हम हम सब जानते हैं हमारे हमारे सरकारी दफ्तर में भी जो चाहे जितने भी किसी भी पद पे हो, लेकिन जो उनके उनसे उनके उनसे ट्रीटमेंट हो ट्रीटमेंट करते हैं जो और वहाँ के लोग रहते हैं वो बहुत ही अजीब सा होता है। मतलब उनको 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 फील उनको फील कराया जाता है कि हाँ आप शेड्यूल का शेड्यूल टाइप के हैं, उनके साथ लोग बैठ के खाना खाना भी नहीं खाते हैं, चाय भी नहीं पीते हैं, अभी भी ये कहीं ना कहीं होता है। तो ये कहना उचित नहीं है कि जो है आ, ये आ, जो भी ये बा, बात हमने की इस इस बारे में। तो ये पूरा आर्टिकल था फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट आर्टिकल क्या है फ्रेंड्स? नेक्स्ट आर्टिकल है अभी फेसबुक जो हमारा सोशल मीडिया का एक साइट है, आप सब जानते हैं फेसबुक, तो उन्होंने जो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड में इन्वेस्टमेंट करने का सोचा है और कितना उन्होंने कहा है फोर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ मतलब। और इसमें आप अभी आप देखेंगे कि माइनॉरिटी स्टेक, माइनॉरिटी स्टेक क्या होता है फ्रेंड्स, हम जान लेते हैं। माइनॉरिटी स्टेक मतलब होता है कि फिफ्टी परसेंट जो भी शेयर है उससे कम, तो उन्होंने nine nine point nine percent stake जो है उसमें रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड में ख़रीदा है। और ये मेनली इनका फोकस किस पे होगा, जो हमारे रिटेल सेक्टर है मतलब है उनको डिजिटली कनेक्ट करने के लिए, मतलब जो हमारे कंज्यूमर ग्रोसरीज हैं उनसे जो कस्टमर्स हैं उनको कनेक्ट करने के लिए ये इनका इसमें मेन फोकस होगा।
और क्या है आगे हम इसमें फ्रेंड्स करते हैं बात कि हम सब जानते हैं कि जो फेसबुक का जो आउटरीच है वो 400 मिलियन यूज़र्स इसके हैं फेसबुक के। और जो हमारा जियो है ये भी जानते हैं कि जियो जो है मतलब अभी सबसे नंबर वन टेलीकॉम ब्रांड हमारे इंडिया में। और ये नंबर वन टेली हम सब जानते हैं कि 2016 में जियो जो है लॉन्च हुआ था और विद इन फोर ईयर ये नंबर वन जो है ब्रांड बन गया। तो ये इसकी स्ट्रेंथ है अभी फेसबुक की और जियो की। अगर ये दोनों मर्ज करेंगे तो ये एक डेडली कॉम्बिनेशन होगा हमारे इंडिया में, जिसे और जो हमारे छोटे मोटे कस्टमर्स हैं और जो और भी जो हमारे टेलीकॉम और फिर जो रिटेल सेक्टर है उस पर थोड़ा सा प्रभाव पड़ सकता है। और आगे ये बात करते हैं इस आर्टिकल में कि फेसबुक हमारे कंट्री में फेसबुक ने पहले भी कुछ इश्यूज़ मीन्स एक कुछ क्या होता है रेगुलेटरी इश्यूज़ फेस किए हुए हैं। जैसा पहला क्या था, पहला उन्होंने एक फ्री इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करने की बात की थी। फ्री बेस बेसिक्स फ्री करके एक उन्होंने ऐप फ्री बेसिक करके उन्होंने एक लॉन्च किया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि कुछ साइट को जो जो वहाँ के मीन्स लोग हैं उसको फ्रीली एक्सेस कर सकते हैं। तो इस पर लोग काफ़ी सवाल उठाए थे और उन्होंने कहा था कि ये सबको समान तरीके से नहीं ट्रीट करता है सारे साइट्स को, तो इसलिए इसको सरकार ने जो है बंद कर दिया था और उसको उसको अलाउ नहीं किया था। और दूसरा उन्होंने एक डिजिटल करेंसी लिब्रा इनकी करेंसी है उसको लॉन्च करने की बात किया था। और हमारे हम जानते हैं तो हम पहले जान लेते हैं फ्रेंड्स कि डिजिटल करेंसी क्या होता है। तो डिजिटल करेंसी एक ये इलेक्ट्रॉनिकली बेस्ड करेंसी होता है और ये लीगल टेंडर नहीं होता है। मतलब क्या लीगल टेंडर मतलब कि इस पर कोई गवर्नमेंट की बैकिंग नहीं होती। मतलब जैसे हमारा जो हमारा कर, जो हमारे एटीएम कार्ड हैं और जो हमारा पैसे जो हम लोग यूज़ करते हैं वो उस पर जो हमारा आरबीआई सेंट्रल बैंक है उसकी बैकिंग है, मतलब वही मतलब वही जारी करती है। और लेकिन जो हमारा ये डिजिटल करेंसी है इस पे जो है इस पे कोई लीगल मतलब लीगल टेंडर इस पे कोई क्या बोलते हैं गवर्नमेंट की बैकिंग नहीं होती है। तो फिर तो ये है, तो ये हमारा क्या बोलते हैं लीगल टेंडर नहीं है। और नेक्स्ट क्या है डिजिटल करेंसी के बारे में, इससे आप मतलब ये सिंपल जैसे आप अपने नोट से ख़रीदते हैं सामान वगैरह सर्विसेज वगैरह, इससे भी आप सिंपल ख़रीद सकते हैं। और ये एग्जांपल क्या है क्या इस, इसके फ्रेंड्स हम जान लेते हैं, क्रिप्टो करेंसी हो गया, वर्चुअल करेंसी हो गया। तो अभी क्या था हमारे इंडिया में, अरुण जेटली जी जब हमारे फाइनेंस मिनिस्टर थे उन्होंने जो है क्रिप्टो करेंसी को हमारे इंडिया में आ, आ, वो कहा था कि ये बैन है, मतलब इसको नहीं आ, क्या बोलते हैं यूज़ कर सकते हैं इंडिया में। लेकिन अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट में कहा था कि ऐसा, क्योंकि और सारी कई कंट्रीज़ में डिजिटल करेंसी अलाउ है, हमारे इंडिया में ही अलाउ नहीं है। तो उन्होंने जो है सरकार से ये व्यू मांगा था कि किस बिना पे आपने इसको बैन किया हुआ है। तो ये हमारा डिजिटल करेंसी का कंसेप्ट था, इसको इसको आपको जानना ज़रूरी था फ्रेंड्स। और लास्ट में ये क्या कहते हैं, जो फेसबुक और जियो का कोलेबोरेशन हुआ है, जो हमारा फेसबुक अभी हमने बात की इन्वेस्ट करने की बात किया है, तो इसमें कुछ कंसर्न इशू कंसर्न भी रेस करता है कि ये मतलब अगर दोनों का होगा कोलेबोरेशन, जैसा हमने देखा कि इसका दोनों का जो कस्टमर बेस है बहुत ज़्यादा है, तो इससे एक क्या बोलते हैं मोनोपोली, मतलब एक एकाधिकार की जो है प्रॉब्लम इशू राइज हो, हो, हो सकती है। क्योंकि हमने देखा है कि जियो जो है जब हमारा 2016 में लॉन्च हुआ था और चार साल में वो नंबर वन टेलीकॉम ब्रांड बन गया, बल्कि हमारा एयरटेल और जो वोडाफोन वगैरह है और बी एस एन ये सब कई कई दिनों से है, लेकिन इन सब का धीरे धीरे शेयर कम हुआ है अगर आ, आप देखेंगे। और और भी सारे हमारे क्या बोलते हैं टाटा इंडिकॉम वगैरह कई आ, क्या बोलते हैं ये टेलीकॉम सेक्टर के लोग थे, ये सब जो है अब मार्केट से चले गए हैं। तो फिर इससे फिर क्या होगा, फिर धीरे धीरे और जो हमारे और रिटेल सेक्टर के हैं उन उन पे भी क्या बोलते हैं खतरा मंडरा रहा है, क्योंकि इनका इतना इतना बड़ा इनका कस्टमर बेस है और इतना अच्छा खासा इनका इनके पास कैपिटल है, तो इससे मोनोपोली का एक इशू रेज हो जाता है। इस पूरे आर्टिकल में बात करते हैं फ्रेंड्स। और नेक्स्ट आर्टिकल छोटा सा आर्टिकल है, ये बिहार मतलब आर्टिकल तो बहुत बड़ा है, लेकिन इसमें हम लोग कुछ पॉइंट जो ये रेज करते हैं छांट के, थोड़ा सा पॉलिटिकली मोटिवेटेड आर्टिकल है। यशवंत सिन्हा जी जो है इसको और अतुल के ठाकुर जी के साथ मिलकर लिखे हैं, जो कि हमारे पूर्व, जो हमारे यशवंत सिन्हा जी हमारे पूर्व क्या बोलते हैं फाइनेंस मिनिस्टर भी हैं थे। अब इसको आर्टिकल को हम जान लेते हैं कि इसमें ये बिहार के में जो क्या क्या इश्यूज हैं उसको रेज करते हैं। तो उसके पहले हम जान लेते हैं फ्रेंड्स, इसमें एक टर्म यूज़ किए हैं कोऑपरेटिव फेडरलिज्म। तो पहले जान लेते हैं फेडरलिज्म क्या होता है फ्रेंड्स। फेडरल मतलब ये मतलब आ, कह सकते हैं कि फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जिसमें आ, जो पावर होती है वो मतलब जो आ, आपका मिस गवर्नमेंट, आपका सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और लोकल गवर्नमेंट, इसमें इक्वली डिवाइड होती है। ये आपका फेडरलिज्म का कंसेप्ट है। लेकिन ये आ, क्या बोलते हैं हमारे इंडिया में आ, कुछ एक्सपर्ट्स द्वारा कहते हैं कि आ, क्या बोलते हैं फेडरलिज्म नहीं है, क्वाजी फेडरलिज्म है। मतलब क्योंकि हम जानते हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट ज़्यादा उनके पास पावर है बजाय स्टेट गवर्नमेंट, बल्कि हमारे सेवन शेड्यूल में सबका जो सब्जेक्ट है, मतलब किस किस पार्ट पे लॉ बना सकती है स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट, वो सब मेंशन है। लेकिन फिर भी जो है जो सेंट्रल गवर्नमेंट हमारे यहाँ ज़्यादा पावरफुल है, हम सब जानते हैं, आपने पढ़ा भी होगा। तो इसीलिए हमारे इंडिया में कुछ एक्सपर्ट्स द्वारा इसको क्वाजी फेडरलिज्म बोला जाता है। और जो फेडरलिज्म बिल्कुल प्योर फॉर्म में वो हमारा यूएसए में है, ऑस्ट्रेलिया में है, जर्मनी में, इन सब एरियाज में क्या बोलते हैं फेडरलिज्म का कंसेप्ट पूरा अच्छे से आप देख सकते हैं। और इसमें फिर क्या है कोऑपरेटिव फेडरलिज्म। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म मतलब कि जब सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट की मदद ले पॉलिसी फॉर्मेशन में या फिर कोई भी लॉ बनाने में, तो आपका कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का को, आ, कहते हैं उसको। अब आगे क्या कहते हैं माइग्रेशन आपका सॉरी बिहार में कौन कौन से इश्यूज़ जो है बहुत ज़्यादा हैं। तो पहला क्या है माइग्रेशन अभी हमने देखा है जब कोविड नाइन्टीन के केस में कितने सारे माइग्रेंट्स यहाँ दिल्ली से, हरियाणा से, गुजरात से, हर जगह मुंबई से पैदल ही जो है चल दिए हैं अपने बिहार की तरफ या फिर उत्तर प्रदेश की भी तरफ देखिए कई लोग जो है माइग्रेंट्स हैं। तो बल्कि जो है आ, क्या बोलते हैं तो ये भी एक बहुत बड़ा इशू है वहाँ पे। हमने पहले भी आर्टिकल में डिस्कस किया था कि वहाँ पे 320 मिलियन पॉपुलेशन जिसमें 10 मिलियन जो है हमारे माइग्रेंट्स अलग अलग स्टेट में हैं। और दूसरा क्या है इन्होंने इशू रेस किया है कि हंगर भुखमरी की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा वहाँ पे है। बल्कि हम जानते हैं कि अभी मिनिस्ट्री में भी ये भी जो है ये लाया था जारी किया था कि 2019-20 में जो एफसीआई में जो फूड ग्रेन्स वगैरह हैं वो टोटल 292 बिलियन मिलियन टन्स हैं। तो अगर इतना ज़्यादा फूड ग्रेन होने के बावजूद भी वहाँ पे हंगर है पूरे कंट्री बात हो रही है, लेकिन अगर उसमें एक पर्टिकुलर स्टेट में इतना ज़्यादा हंगर है तो ये बहुत ही चिंता का विषय है। और तीसरा उन्होंने बात की एजुकेशन का। तो एजुकेशन हम सब जानते हैं, अभी कुछ दिन पहले काफ़ी न्यूज़ आई थी कि जो बिहार में हाई स्कूल की टॉपर थी, वो फिर अच्छे से प्रोनाउंशिएट नहीं कर पा रही थी, मैथ्स से क्वेश्चन नहीं लगा पा रही थी, फिर भी टॉप कर दी थी। तो और वो कुछ कुछ वीडियोज़ आपने देखा होगा जिसमें वहाँ के टीचर्स को भी, टीचर्स भी अच्छे से नहीं पढ़ा, पढ़ाते हैं, गलत गलत पढ़ाते हैं। तो फिर ये सब वहाँ पे करप्शन शो करता है, कितना करप्शन वहाँ पे है आपका एजुकेशन में। तो ये है। और तीसरा क्या बात करते हैं, पब्लिक हेल्थ वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा बुरी स्थिति में है। उसमें फिर डेटा को देते हैं, डेटा कौन कौन क्या देते हैं कि जो हमारा नेशनल हेल्थ प्रोफाइल है, central bureau of health intelligence दो दो हज़ार उन्नीस के डेटा बताते हैं कि जो गवर्नमेंट पूरे आपके जो गवर्नमेंट में जितने हॉस्पिटल बेड हैं वो कितने हैं, सात लाख तेरह हज़ार नौ सौ छियासी, जो कि आपका कितना है पूरे पूरे इंडिया में zero point five five bed पर वन थाउजेंड पॉपुलेशन, मतलब कि एक जो हमारे हज़ार पॉपुलेशन पे zero point five five bed है, जो कि बहुत ही कम है। और कुछ स्टेट इस इस जो हमारा zero point five five beds हैं उससे भी नीचे हैं, जिसमें बिहार हमारा एक प्रमुख है, जिसमें कि कितना है zero point one one bed पर थाउजेंड पॉपुलेशन है। मतलब सोचिए कितना कम, मतलब कि zero point one one bed है वहाँ के पर थाउजेंड पॉपुलेशन पे, तो ये बहुत ही कम है। तो ये वहाँ की जो मीन्स पब्लिक हेल्थ हेल्थ का स्टेटस है वो शो करता है। और आगे ये कुछ सजेशन देते हैं कि अभी करंट जो क्राइसिस हुआ है तो इससे जो जो हमारा मीन्स पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है उसको यूनिवर्सलाइज कर देना चाहिए। मतलब जिनके पास राशन कार्ड नहीं है उनको भी ग्रेन देना चाहिए, क्योंकि इस समय सभी जितने भी लोग हैं माइग्रेंट्स या फिर जो लोकल रेजिडेंट हैं वो सभी बुरी तरह प्रभावित हुए हैं समान रूप से। तो ये आर्टिकल पूरा था फ्रेंड्स, तो thank you आज के लिए।